नमस्ते अस्तु महामाई श्री पीठे सर पूजिते संख चक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते श्री पीठ पर अस्तित और देवताओं से पूजित होने वाली हे महामाई तुम्हे नमस्कार है हाथ में शंक, चक्र और गदाधारन करने वाली महलक्ष्मी तुम्हें प्रणाम है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ श्वेता प्रकास और आए आज हम जानते हैं मादुर्गा के 108 नामों के बारे में इवं इसका अर्थ भी आज हम इसी के साथ जानेंगे मादुर्गा का पहला नाम है मा सती यानि अगनी में जल कर भी जिवित रहने वाली मा साध्वी यानि आशावादी मा भव प्रिता यानि भगवान शिव पर प्रिती रखने वाली मा भवानी यानि ब्रम्हान में निवास करने वाली मा भव मोचनी यानि सांसारिक बंधनों से मुक्त करने वाली मा आर्या यानि देवी मा दुर्गा यानि अपराजे मा जया यानि विजई मा आध्य यानि शुरुवात की वास्तविक पर रखने वाली मा त्रीनेत्र यानि तीनाख हो वाली मा शूल धारिनी यानि शूल को धारण करने वाली मा पिनक धारिनी यानि शिव का त्रिशूल धारण करने वाली मा चित्रा यानि सुरम्य यानि अत्यंत ही सुन्दर मा चंद्र घंटा यानि प्रचंड स्वर से घंटा नाद करने वाली यानि घंटे की आवाज निकालने वाली मा सुधा यानि अम्रित की देवी मा मन यानि मनन शक्ति रखने वाली मा बुद्धी यानि शर्व ग्याता मा एहंकारा यानि अभिमान रखने वाली मा चित रूपा वह जो सोच की अवस्था में है माचित्ता यानि मिद्दु सैया माचिती यानि चेतना मा सर्व मंत्र मैं यानि सभी मंत्रों का ज्यान रखने वाली मा सत्ता यानि सत्वरूपा जो सबसे उपर है मा सत्यानंद स्वरूपणी यानि अनंत आनंद का स्वरूप मा अनन्ता यानि जिनके सुरूप का कोई अन्त ही नहीं है मा भाविनी सबको उत्पन करने वाली खूब सूरत औरत मा भाव्या यानि भावना एवं ध्यान करने योग्य मा भाव्या यानि कल्यान सुरूपा यानि भाविता के साथ मा अभव्या जिससे बढ़कर भव्य कुछ भी नहीं है वह हुई मा अभव्या मा सदा गती यानि हमेशा गती में रहने वाली यानि मोक्छ दान मा शम्भवी यानि शिव प्रिया शिव शम्भू की पत्नी मा शाम्भवी यानि शिव प्रिया शम्भू की पत्नी मा देव माता यानि देवगन की माता मा चिंता जो की चिंता करने वाली है मा रत्न प्रिया यानि गहने से प्यार करने वाली मा सर्व विद्या यानि ज्यान का निवास मा दक्ष करन्या यानि दक्ष की बेती मा दक्ष यग्य विनाशनी यानि दक्ष के यग्य को रूखने वाली मा आपड़ना यानि तपस्या के समय पत्ति को भी न खाने वाली मा अनेक वर्ना यानि अनेक रंगों को धारण करने वाली मा पाटला यानि लाल रंग वाली मा पाटला वती यानि गुलाव के फूल के समान मा पट्टामबर परिधाना यानि रेशमी वस्त्र पहनने वाली मा कला मंजिरा रंजिनी यानि पायल को धारण करके प्रसन रहने वाली मा अमे यानि जिसकी कोई भी सीमा नहीं है मा विक्रमा यानि असीम परक्रमी मा क्रूरा यानी दैत्यों के प्रती कटोर रहने वाली मा सुन्दरी यानी सुन्दर रूप धारण करने वाली मा सुर सुन्दरी यानी अत्यंत सुन्दर मा वन दुरगा यानी जंगलों की देवी मा मातंगी यानी मतंगा की देवी मा मातंग मुनी पूजिता यानि बाबा मतंगा द्वारा पूजनी है मा प्राम्ही यानि भगवान ब्रम्हा की शक्ती मा माहेश्वरी यानि प्रभू शिव की शक्ती मा इंद्री यानि इंद्र की शक्ती मा कौमारी यानि किशोरी मा वैश्णवी यानि अजे मा चामुंडा यानी चंड और मुंड का नाश करने वाली मा वाराही वाराह पर सवार होने वाली मा लक्षमी यानी सोभाग्य की देवी मा पुरुशा कृत्ती यानी वह जो पुरुश धारन करले मा विमी लोत काशनी यानी आनंद परदान करने वाली मा ज्याना यानी ज्यान से भरी हुई मा क्रिया यानी हर कारे में होने वाली मा नित्या यानी अनंद मा बुद्धिधा यानी ज्यान दिने वाली अब बहुला यानि बिविन रूपों को धारण करने वाले मा बहुल प्रेमा यानि सर्व प्रिय मा सर्व वाहन वाहना यानि सभी वाहन पर विराजमान होने वाले मा निशुम्ब शुम्ब हननी यानि शुम्ब निशुम्ब का वद करने वाले मा महिशा शुर मर्दिनी यानि महिशा सुर का वध करने वाले मा मधु कैटब हंत्री यानि मधु वक कैटब का नाश करने वाले मा चंड मुंड विनाशी नी यानि चंड और मुंड का विनाश करने वाले मा सर्वा सुर्विनाशा यानी सभी राक्षसों का नाश करने वाले मा शर्व दानव घातिनी यानी संहार के लिए शक्ती रखने वाले मा शर्व सास्त्र मई यानी सभी शिद्धानतों में निपुन मा सत्या यानी सच्चाई मा सर्व सत्ध धारणी यानी सभी हथियारों को धारण करने वाली मा अनेक शस्त्र हस्ता यानी अनेक हथियार धारण करने वाली मा अनेक कास्त्र धारणी यानी अनेकों हथियार धारण करने वाली मा कुमारी यानी शुंदर किशोरी मा एक कन्या यानी कन्या मा कैशोरी यानी जवान लड़की मा युवती यानी नारी मा यती यानी तपश्वे मा आपरोढ़ा यानी जो कभी पुराना ना हो मा परोढ़ा जो पुराना है मा व्रिद्ध माता यानी शिथिल मा बल प्रदा यानी शक्ति देने वाली मा महोदरी यानी ब्रम्हान को शमालने वाली मा मुक्त केशी यानी खुले वाल वाली मा घोर रूपा यानी एक भयंकर द्रिष्टी कोण वाली मा महामला यानी महाशक्ति वाली मा अग्नी ज्वाला यानी मार्मिक आग की तर मा रोद्र मुखी यानि विद्वन्सक रुद्र की तरा भयंकर चहरा रखने वाली मा काल रात्री यानि काले रंग वाली मा तपस्विनी यानि तपस्या में लगे हुए मा नारायनी यानि भगवान नारायन की विनाशकारी रूप मा भद्रकाली यानि काली का भयंकर रूप मा विश्णुमाया यानि भगवान का जादू मा जलोदरी यानि ब्रह्मान में निवाश करने वाली मा शिवदूती यानि भगवान शिव की राजदूत मा करली यानि हिंसक मा अनन्ता यानि विनाश रहित मा परमेश्वरी यानि प्रथम देवी मा कात्यायनी यानि रिशिक कात्यायन द्वारा पूझनिये मा सावित्री यानि सुरी की बेटी मा प्रत्यक्षा यानि वास्तविक मा ब्रह्मवादिनी यानि वर्तमान में हर जगह वास करने वाली और इस प्रकार मा दुर्गा के 108 नामों की स्तूती खतम हुई दोस्तों नवरात्री के समय मा दुर्गा के हम इन्ही रूपों में से 9 रूपों को पूझते हैं बहुत बहुत धनिवाद दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेजेगा कमेंट सेक्षन में हमें जरूर बता देजेगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ये बेल आइकोन जरूर प्रेस कर लेजेगा ताकि मेरे सारे नए वीडियो का नोटिफिकिशन आप तक पहुंसता रहे थैंक्यू सो मच